वंदे मातरम। मैं Vijay Thakre आपका स्वागत करता हूं Step Up Academy. आज हम लोग बात करने वाले class 11th में Statistics का चैप्टर नंबर 2 की शुरुआत हो चुकी है, जिसमें एक लेक्चर हो चुका है जिसमें हम लोगों ने यह समझा था कि जो Statistics, Statistics वर्ड है वो कहां से आया, किस लैंग्वेज में इसको क्या कहा जाता था, और हम लोगों ने समझा कि Statistics हमारे लिए क्यों इंपॉर्टेंट है और अलग-अलग लोगों के Statistics क्यों इंपॉर्टेंट है। आज हम लोग बात करने वाले हैं कि Statistics का लिटरली Meaning क्या होता है। तो बिना समय वेस्ट करे हमारा सफरनामा आज स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले इंपॉर्टेंट जो बात होती है वो हमारे लिए होती है कि भाई हम लोग टॉपिक पे स्विच करें। टॉपिक है meaning of statistics. Statistics का मतलब क्या होता होगा, अलग-अलग लोगों के सोचने के हिसाब से अलग-अलग Statistics होता होगा। एक क्रिकेटर की बात करें या एक एम्पायर की बात करें या एक रेफरी की बात करें या एक हम लोग छोटे बच्चे की बात करें, एक समझदार बुजुर्ग की बात करें, तो हर किसी के दिमाग में Statistics का अलग-अलग Meaning होना चाहिए। बट सर class 11th में हमें Statistics का Meaning बताना है तो हम लोग क्या करें? तो आइए मेरे साथ आज समझते हैं हम लोग meaning of statistics को। Statistics has been defined differently by different writers. समय समय पे अलग-अलग लोगों ने अलग-अलग अपनी बातें कही, अपने अलग-अलग विचार दिए, अपनी अलग-अलग सोच दी। तो टाइम टाइम पे Statistics का Meaning जो है कंटिन्यूअसली चेंज होता चला गया। Some authorities defined as statistical data. इन्हें कहा कि Statistics अपने आप में स्टैटिस्टिकल data है। Data का मतलब किसी चीज का Meaning information, meaningful information जो है इसको यहाँ पे data कहा जाता है। तो जो मीनिंगफुल इंफॉर्मेशन है स्टैटिस्टिकल data का, उसको हम लोगों ने जो पहले पार्ट में बांटा उसको बोलते हैं हम लोग plural sense, and the statistical method is known as singular sense. तो इसको दो तरीके से बांट दिया गया, एक तो बांट दिया गया on the basis of data and second बांटा गया on the basis of method. तो मेथड में जब बांटा गया तो इसको कहा गया सिंगुलर सेंस, और जब ये data के बेस पे बांटा गया तो इसको कहा गया भाई प्लूरल सेंस। तो प्लूरल और सिंगुलर यहां पे समझ में आया हम लोगों को। तो हम लोगों को लिटरल अगर देखा जाए तो Statistics की Meaning नहीं है, बट Statistics की Meaning को हम लोग डिफाइन करने की कोशिश कर रहे हैं, हम लोग सरल बनाने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है ना। चलिए इसको हम लोग पार्ट्स में डिवाइड करते हैं। Statistics इन टू सेंस, कौन कौन से सेंस है भाई? तो सबसे पहला है जो प्लूरल सेंस है, which is totally based on the data. जो data आएगा उसके हिसाब से अगर हम लोग डिवीजन करेंगे तो उसको बोलेंगे हम लोग यहाँ पे प्लूरल सेंस, और दूसरा जो मेथड्स के बेस पे आएगा उसको हम लोग बोलेंगे यहाँ पे सिंगुलर सेंस। ओके, तो प्लूरल और सिंगुलर समझ में आ गया। तो प्लूरल में हमें इंफॉर्मेशन जो मिलने वाली है वो सारी न्यूमेरिकल बेस मिलने वाली है, मतलब नंबर्स के थ्रू जो भी data आपको मिलेगा वो सारा का सारा प्लूरल सेंस का पार्ट होता है।
बट अगर हम लोग इस पे ना जाए, मेथड पे चले जाए, तो ये हमारे लिए एक इंफॉर्मेशन होती है। जैसे मीन, मीडियन, मोड अगर हम लोग देखें तो ये हमारे लिए स्टैटिस्टिकल का कौन सा पार्ट है भाई? सिंगुलर सेंस। क्यों? क्योंकि ये मेथड से हमारे लिए, बट कुछ नंबर्स का कैलकुलेशन है तो वो सब कुछ किसमें चला जाएगा? यहाँ पे प्लूरल सेंस में चला जाएगा। तो इस तरीके से हम लोग Statistics की Meaning को यहाँ पे क्या करते हैं, डिफाइन करते हैं दो पार्ट्स में। तो ऐसे ही अब हमारे शानदार और जानदार वीडियोस के लिए बने रहिए मेरे साथ। करना पड़ेगा छोटा सा काम, इस चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूले। Thanks for watching all.